नमस्कार, जेके अपडेट में आपका स्वागत है। मैं हूं साक्षी सभरवाल। मेरे साथ इस समय स्टूडियो में मौजूद है बहुत ही छोटी सी क्यूट सी Anubhooti गुप्ता। देखने में ये जितनी छोटी सी आपको लग रही हैं, उनके कारनामे उतने छोटे हैं नहीं हैं। जी हाँ, मैं आपको जिस Anubhooti गुप्ता से आज मिलवा रही हूँ, ये बहुत ही प्यारी सी डांसर हैं। इन्होंने सिर्फ Jammu कश्मीर में ही आ, डांस नहीं किया है, बल्कि पंजाब में और ऑल इंडिया लेवल पर टैलेंट हंट प्रोग्राम में आ, जो डांस किया है उसमें फर्स्ट प्राइज़ मिला है। Anubhooti, हमारे स्टूडियो में आपका स्वागत है।
Thank you.
अच्छा Anubhooti, सबसे पहले क्योंकि हमारे साथ हमारे व्यूवर्स भी हैं तो वो ये जानना चाहेंगे कि आप कितने इयर्स के हो?
मैं मैं सेवन इयर्स की हूँ। अभी फरवरी में ट्वेंटी फर्स्ट फेब को एट इयर्स की रहूँगी।
गुड। अच्छा, आप ये भी बता दो आप हम सबको कि आप कौन सी क्लास में हो
मैं थर्ड में पढ़ती हूँ।
और कौन से स्कूल में?
Presentation convent secondary school, Gandhinagar, Jammu.
अच्छा, अब मैंने जिस तरह से आपके डांस देखे, हमारे व्यूवर्स को भी हम दिखाएंगे कि आप किस हाई लेवल तक का डांस कर लेते हैं, यानी कि डांस आप जब इनका देखेंगे तो आप हैरान हो जाएंगे कि ये क्यूट सी दिखने वाली Anubhooti इतने अच्छे एक्सप्रेशंस के साथ और इतने अच्छे अच्छे डांस परफॉर्मेंस देती हैं कि बड़े-बड़े भी हैरान रह जाएंगे कि ये इतनी नन्ही सी Anubhooti ने की हैं। Anubhooti, डांस का जो शौक था ये कहाँ से शुरू हुआ, कैसे, अ, मन किया कि मुझे डांस ही करना है?
पहले मैं जब छोटी थी, टू और थ्री इयर्स की, तब मैं जब भी किसी शादी में जाती थी मैं प्लेटों को पकड़ के डांस करती थी, तो इसलिए फिर हम डांस शुरू किया।
अच्छा, मतलब आपको ये हो गया कि मैंने डांस करना है। तो अब जो आजकल के सॉन्ग्स हैं वो बड़े डिफ़िकल्ट होते हैं, आजकल की जो डांस मूवमेंट्स हैं वो भी बहुत मुश्किल होती हैं, तो कैसे कर लेते हो आप?
सर सिखाते हैं।
अच्छा, आप डांस सीखते हो, हाँ मैं ये जानना चाहूँगी कि आप डांस किन से सीखते हो?
मैं शशि सर से।
वो कहाँ, यहीं Jammu में सिखाते हैं डांस?
नहीं, Jammu में, बख्शीनगर।
अच्छा, तो आप डांस को कितना टाइम देते हो पूरे दिन में से?
टू और थ्री आवर्स।
2 और 3 आवर्स आप डांस को देते हो, और पढ़ाई को?
पढ़ाई को वन और टू आवर।
अच्छा, अब इस दौरान जब कोरोना रहा, पूरा साल आपके स्कूल अभी भी बंद हैं, तो ये पूरा साल आपने क्या किया, पढ़ाई की या डांस पे फोकस किया?
डांस पे भी फोकस किया और हम वहीं जाके पढ़ते हैं, इंस्टीट्यूट में जाके
अच्छा, वहाँ जाके पढ़ाई भी कर लेते हो, यानी कि आप पढ़ भी लेते हो और साथ में डांस भी, क्योंकि बहुत सारे बच्चे जो इस समय व्यूवर्स जो बच्चे छोटे देख रहे हैं, अगर वो Anubhooti को देख रहे हैं तो एक क्लियर मैसेज Anubhooti का ये भी है कि आप अपने डांस को, यानी आपकी जो भी हॉबी है, चाहे वो डांस है चाहे वो प्लेइंग है, कुछ भी है, आप उसके साथ-साथ पढ़ाई को भी साथ लेकर चल सकते हो और दोनों ही चीज़ें आप बैलेंस करके अगर चलते हैं तो Anubhooti की तरह आप टॉप भी कर सकते हैं और आप पढ़ाई में भी अच्छे मार्क्स जो हैं वो ले सकते हैं।
डांस भी करते।
Anubhooti, वैसे तो मुझे पता है कि आपने बहुत सारे प्राइजेस जीते हैं, लेकिन हमारे व्यूवर्स आपसे जानना चाहेंगे कि आपने प्राइज़ कहाँ से जीतने शुरू किए। जेके शाइनिंग स्टार्स एक कंपटीशन हुआ था, वहाँ पर आपने कौन सा प्राइज़ लिया था?
वहाँ पर मैंने थर्ड प्राइज़ लिया था फिफ्टी थाउज़ेंड रुपीज़
मैं अपने व्यूवर्स को ये भी बता दूं कि जब ये कंपटीशन इन्होंने जीता था, वहाँ पर इनको थर्ड प्राइज़ मिला था, फिफ्टी थाउजेंड कैश प्राइज़ इन्होंने ली थी, लेकिन तब ये महज छः साल की थी। Anubhooti, उसके बाद अभी जो लेटेस्ट जिसने हमें मजबूर कर दिया Anubhooti को यहाँ बुलाने का और आप सबसे मिलवाने का, वो जो talent hunt programme all India level पर हुआ, जिसमें अठारह सौ बच्चों ने पार्टिसिपेट किया और वहाँ पर Anubhooti ने टॉप किया, यानी फर्स्ट प्राइज़ जीता। Anubhooti, वहाँ पर कैसे मौका मिला आपको जाने का?
वहाँ पर हमारे स्कूल ने बोला था कि जिन जिन को पार्टिसिपेट करना है वो अपनी वीडियो भेज भेज दें वहाँ पे।
हम्म।
हमें इंस्टाग्राम पर डालनी थी अपनी वीडियो एक मिनट की, जिसके सबसे ज़्यादा कमेंट्स और लाइक्स हुए पहले वो टॉप ट्वेंटी में आए में आए।
ठीक है। हम्म। हम्म।
उसके बाद जजेस ने देखा कि किसका डांस सबसे अच्छा था और उसको फर्स्ट प्राइज़ दे दिया।
अच्छा, तो मतलब इसका कहने का कि आपका डांस सबसे ज़्यादा अच्छा था, इसलिए आपको फर्स्ट प्राइज़ मिला। तो गाने को कैसे सिलेक्ट किया? आपके मन में कैसे आया कि मुझे ये वाला गाना सिलेक्ट करना चाहिए और इस पे मैं अच्छी परफॉर्मेंस दे सकती हूँ?
ये गाना मेरे सर ने सेलेक्ट किया था। इस पे हमने पहले भी एक डांस डांस किया था, तो उसी को प्रैक्टिस करके फिर हमने ये डाला।
तो गाना था कौन सा? क्योंकि हम अपने व्यूवर्स को गाना तो दिखाएंगे, लेकिन आप बताओ गाना था कौन सा?
साखी साथी।
Anubhooti, फैमिली में और कौन कौन है?
मेरी फैमिली में मम्मा, मैं, मेरा भाई, छोटा भाई है मेरा, और दादी दादू है।
और पापा क्या करते हैं आपके?
मेरे पापा मेरे पापा रिसेप्शनिस्ट हैं।
Okay, good. अच्छा, मुझे बताओ आपको डांस के लिए कौन ज़्यादा इंस्पायर करता है? आपको कौन कहता है कि Anubhooti डांस करो, कोई बात नहीं, पढ़ाई बाद में भी कर सकते हो? पापा ज़्यादा आपको करते हैं या मम्मा आपको ज़्यादा फेवर करती हैं?
मम्मा ही करती है और मम्मा पढ़ाई के लिए भी बोलती है, लेकिन मम्मा ज़्यादा फेवर करती है।
आपको ज़्यादा क्या पसंद है, डांस या पढ़ाई?
डांस।
डांस ज़्यादा पसंद है, तो पढ़ाई?
पढ़ाई भी पसंद है मेरे को, पर फिर मेरी डांस हॉबी है, इसीलिए मैं डांस मेरे को ज़्यादा पसंद है।
हम्म। अच्छा, आपकी हॉबी डांस है, उसके अलावा कुछ?
उसके और मेरी ड्राइंग भी हॉबी है।
अच्छा, आपको ड्राइंग भी पसंद है। अच्छा, मुझे ये बताओ कि जब स्कूल खुल जाएंगे तो फिर आप डांस को किस तरह से कंटिन्यू करोगे, क्योंकि स्कूल जाना है फिर?
फिर जब मेरा स्कूल तीन बजे ख़त्म होता था, फिर हम घर जाते थे और साढ़े तीन घर पहुंच जाते थे और फिर फोर ओ क्लॉक से हम डांसिंग जाते थे। उसके बाद फाइव ओ क्लॉक से हम डांस शुरू करते थे।
तब हमारी एकेडमी भी स्टार्ट थी लॉकडाउन से पहले।
हम्म हम्म।
वहाँ बच्चे भी आते थे बहुत सारे हमारे अलावा और फिर हम उनके साथ डांस करते थे।
हम्म। ठीक है, तो अभी कोरोना लॉकडाउन था तो आपने फिर भी डांस को कंटिन्यू रखा?
कंटिन्यू रखा।
अच्छा, ठीक है। तो अब मुझे ये बताओ कि बहुत सारे बच्चे ऐसे हैं जो डांस करना चाहते हैं, लेकिन आ, उनको ये नहीं पता होता कि वो वाकई डांस को कंटिन्यू करें या नहीं करें। तो ऐसे बच्चों को आप क्या मैसेज दोगे कि डांस जो है वो वाकई अच्छी चीज़ है और उसे कंटिन्यू करना चाहिए?
डांस तो अच्छी चीज़ है, उसे हमें कंटिन्यू करना चाहिए।
अच्छा, मुझे ये बताओ, जब आपने पंजाब में जो आपका जो आपने कंपटीशन जीता, वहाँ पर आप कैसे पहुँचे थे? मम्मा ने पता किया था या सर ने, सर को पता था या आपको खुद कहीं से पता चला?
वो सर ने पता किया, पता सर को पता था।
हाँ हाँ।
तो फिर मैं वहाँ गई और फिर मैंने डांस किया और मेरे को फर्स्ट प्राइज़ मिला।
हम्म। तो वहाँ पे कौन सा डांस आपने सिलेक्ट किया था?
सलामी इश्क।
अच्छा, तो उसके लिए कितनी तैयारी की थी आपने?
उसके लिए भी बहुत तैयारी की थी।
आपका फेवरेट सॉन्ग कौन सा है अगर पूछा जाए तो?
मेरा फेवरेट सॉन्ग है गली गली।
गली गली। और डांस में आप आपको सबसे ज़्यादा कौन अच्छा लगता है, जिसको आप देख के आपका मन करता है कि मुझे भी ऐसा ही डांस करना चाहिए?
मुझे डांस में मेरे सर अच्छे लगते हैं।
अच्छा, मतलब आपके रोल मॉडल आपके सर हैं, ठीक है। और उसके अलावा अगर मैं एक्ट्रेस या एक्ट्रेस की बात करूं तो फिल्म लाइन में आपको कौन पसंद है?
कटरीना कैफ।
अच्छा, उनका डांस आपको पसंद है, आपको आपको आपका मन करता है कि उन्हीं की तरह आपको भी डांस करना है, ठीक है। आप मुझे ये बताओ कि आ, अब जैसे स्कूल खुल जाएंगे, ठीक है, तो स्कूल के साथ आपको पढ़ना भी है और उसके साथ आपको अपने डांस, उसके अलावा आप और क्या करते हो? डांस क्लास है, स्कूल है, उसके अलावा कुछ और?
उसके बाद जब हमारी डांस क्लास ख़त्म हो जाती है सेवन थर्टी, तो फिर हम हमारी वहाँ डांसर के डांसर की आ, बेटी है, वो हमसे बहुत बड़े हैं, वो ट्वेंटी ईयर्स के हैं, वो हमें पढ़ाते हैं।
हम्म हम्म हम्म
उसके बाद साढ़े सात से मम्मा उनको काम दे के जाते हैं, फिर वो हमें पढ़ाते हैं। उसके बाद नाइन ओ क्लॉक हम घर चले जाते हैं, जब हम जब लॉकडाउन नहीं था।
अच्छा, ओके। अभी कोई और तैयारी कर रहे हो आप किसी कंपटीशन को लेके?
अभी नहीं, अभी तक नहीं, अभी लास्ट वही था।
अभी नहीं, अभी आप छुट्टी पे हो। अच्छा, अभी लास्ट आपने जो ऑल इंडिया लेवल का टैलेंट हंट प्रोग्राम जीता, जिसमें 1800 कैंडिडेट्स जो थे उन्होंने पार्टिसिपेट किया था, जिसमें से Anubhooti ने फर्स्ट प्राइज़ हासिल किया है। तो ये एक नन्ही सी हमारी गेस्ट थी जिन्होंने हमें मजबूर कर दिया आपके साथ रूबरू करवाने के लिए, क्योंकि इस नन्ही सी बच्ची ने महज छः साल में एक के बाद एक कॉम्पिटिशन्स जीतने शुरू किए हैं और अब जिस तरह से नेशनल लेवल पे इन्होंने एक, एक डांस कंपटीशन जीता, ये अपने आप में एक बहुत बड़ी बात है। Anubhooti, हमारे स्टूडियो में आने के लिए, हमसे बात करने के लिए, हमारे व्यूवर्स के साथ अपने ब्यूटीफुल से एक्सपीरियंस शेयर करने के लिए बहुत बहुत thank you.
You welcome.
तो इसी के साथ दीजिए इजाज़त, नमस्कार। जेके अपडेट, अपडेट रहे हमारे साथ। अगर आप ये वीडियो यूट्यूब पर देख रहे हैं तो हमारे यूट्यूब चैनल को सब्सक्राइब करें और बेल आइकन को क्लिक करें। अगर आप ये वीडियो फेसबुक पर देख रहे हैं तो हमारा फेसबुक पेज लाइक ज़रूर करें। For advertisement please contact seven zero five one zero nine one eight one one.